Hello and welcome again. देखिए इस पर्टिकुलर वीडियो में ना हम लोग टारगेट करेंगे IUPAC naming of coordination compounds को, जो हर बार बोर्ड एग्जाम में आता है, टू मार्क्स में आता है ये क्वेश्चन, या तो वन मार्क्स में पूछ लेगा अगर ऑब्जेक्टिव बनाएगा तो, या फिर टू मार्क्स में पूछ लेगा। तो ये वीडियो आपके लिए अगेन मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट ही रहने वाला है, इंपॉर्टेंट चीज़ें ही हम लोग पढ़ रहे हैं अभी फिलहाल, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले ना हम लोग जब लास्ट टाइम पढ़े थे तो क्या पढ़े थे, देखिए ब्रिजिंग लिगेंड्स पढ़ते थे, या इसी को चिलेटिंग लिगेंड्स भी बोल देते थे। अब उसके बाद ना हम लोगों के पास क्या आ जाता है, किसी कंपाउंड की नेमिंग। मैं यहाँ पर हेडिंग करता हूँ IUPAC, IUPAC naming of, naming of complexes. कैसे करना है ये चीज़ हम लोगों को सोचना होगा, ठीक है। तो IUPAC नेमिंग हम लोग कैसे करते हैं भाई, अब यही हम लोगों का कंसेप्ट है। तो देखिए कॉम्प्लेक्स जो है ना हम लोगों के पास तीन टाइप का हो सकता है। या तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ on the basis of charge, जो लास्ट टाइम लास्ट वीडियो में हम लोग पढ़ चुके हैं, on the basis of charge क्या होता है भाई, तो कॉम्प्लेक्सेस होते हैं हम लोगों के थ्री टाइप के। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कैटायनिक Complexes, फिर क्या होता है तो न्यूट्रल होता है, और फिर क्या होता है तो एनायनिक होता है, है ना। कैटायनिक Complexes में हम लोग एग्जांपल यहाँ पर दे दिए थे, मान लीजिए, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Fe और यहाँ पे लिख दिया मैं एन एच थ्री, ये आपको पता है न्यूट्रल लिगेंड्स है, है ना, लास्ट वीडियो में आप पढ़ चुके हैं। तो इसका दो पॉजिटिव चार्ज कहाँ होगा भाई, तो मैं यहाँ पे लिख दिया सी एल टू। इस कॉम्प्लेक्स एंटिटी के ऊपर पॉजिटिव टू चार्ज है। न्यूट्रल Complexes में मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, देखिए मैं एक ही कंपाउंड का सब कुछ बनाऊंगा, तो Fe और यहाँ पे मैं दो सी एल कर दिया, तो अब दोनों चार्ज न्यूट्रलाइज हो गया, बचा एन एच थ्री से मैं बैलेंस कर देता हूँ, तो ये मैं फोर कर दूंगा, ये न्यूट्रल हो गया, है ना। एनायनिक Complexes में हम लोग पढ़े थे के फोर और यहाँ पे मैं कर देता हूँ F E C N six, है ना। तो ये तीन टाइप के Complexes हैं और तीनों कैटेगरी जो है हम लोगों की अलग-अलग चलती है। अब जरा सोचिए कि आप सॉल्ट की नेमिंग कैसे करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर मैं कहूं आपसे कि NaCl हमारे पास एक सॉल्ट दिया हुआ है, तो इस सॉल्ट की नेमिंग आप कैसे करेंगे। सबसे पहले आप क्या कहते हैं कि सर जो सोडियम है ना उसको हम लोग सोडियम ही लिख देते हैं, और जो क्लोरीन है उसको हम लोग क्लोराइड में लिख देते हैं क्योंकि इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, है ना। तो इसका नाम जो होता है सोडियम क्लोराइड होता है। बिल्कुल आप ठीक बोल रहे हैं, लेकिन ना इसमें एक पैटर्न है। पैटर्न क्या है कि पहले हम लोग कैटायन का नाम लिखते हैं, है ना, नेम ऑफ कैटायन।
ठीक। और फिर क्या लिखते हैं हम लोग, प्लस नेम ऑफ एनायन लिखते हैं, नेम ऑफ एनायन। तो पहला स्टेप यही रहेगा कॉम्प्लेक्सेस में। पहले किसको लिखना होगा, ये फर्स्ट मैं रूल बोल दे रहा हूं, पहले हमेशा कैटायन को लिखिए, देन एनायन को लिखिए। अब मैं यहां पे आ गया, पहले इसमें से हम लोगों को किसको लिखना पड़ेगा, तो पहले हम लोगों को इसको लिखना पड़ेगा। इसमें किसको लिखना पड़ेगा, तो आप कहेंगे सर ये तो कैटायन एनायन है ही नहीं, तो इसमें किसको पहले लिखेंगे, तो भाई ये एक ही तो है, तो इसी को लिख देंगे पूरा। अब इसमें पहले किसको लिखना पड़ेगा, तो इसमें हम लोगों को काउंटर आयन को लिखना पड़ेगा, एंड देन हम लोग एनायनिक पार्ट को लिखेंगे, ठीक है। अब चलिए, अब कोऑर्डिनेशन एंटिटी की नेमिंग हम लोग कैसे करेंगे, तो हम लोगों को ये समझना है। तो मैं यहां पे लिखता हूं naming of, naming of coordination entity, coordination entity is always, always done by, कैसे करेंगे, तो सबसे पहले ना लीगेंड्स को लिखेंगे, ligands in alphabetical order, in alphabetical order. अगर एक से ज्यादा लिगेंड्स रहेगा तो आप उसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिख देंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर मान लीजिए फॉर नंबर ऑफ लिगेंड्स क्या करेंगे, फॉर नंबर ऑफ लिगेंड्स अगर एक रहता है, एक रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, दो रहेगा तो बाई लगा देंगे प्रीफिक्स, थ्री रहेगा तो ट्राई लगा देंगे प्रीफिक्स, फोर रहेगा तो टेट्रा लगा देंगे प्रीफिक्स। इस तरीके से प्रीफिक्स उसके नाम के आगे आपको लगाना पड़ेगा। फिर लिगेंड्स को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखने के बाद name of the central metal atom, name of the central metal atom ये करना पड़ेगा आपको, ठीक है। और अगर मान लीजिए एनायन कॉम्प्लेक्स है, है ना, एनायनिक कॉम्प्लेक्स, एनायनिक कॉम्प्लेक्स अगर है तो उसमें ना, इसमें हम लोग name of the central metal atom में सफिक्स ऐड करेंगे, क्या, एट, एट सफिक्स ऐड करेंगे। अगर मान लीजिए कैटायन है, कैटायनिक है, तो कोई सफिक्स ऐड करने की जरूरत नहीं होती है, ऑलरेडी मेटल में आईयूएम होता ही है, ठीक है। तो ये सब हम लोगों को क्या करना है, वन वर्ड में लिखना है, इन वन वर्ड, ठीक। उसके बाद हम लोगों को क्या करना है, प्लस में ऑक्सीडेशन नंबर लिखना होगा, oxidation number of central metal atom in Roman digit.
रोमन डिजिट। बस ये हम सा, ये सारा काम हम लोगों को किसमें करना है, वन वर्ड में करना है, वन वर्ड, ठीक है, एक ही शब्द में लिख लेना है हम लोग, बस हो गया नेमिंग हम लोगों का। अब एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग समझें, कंसेप्ट समझ में आ गया, क्या रूल है, ये चीज क्लियर हो गया। अब एग्जाम्पल देखेंगे तो ज़्यादा बेटर तरीके से समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए अगर मैं पहला ले लेता हूं के फोर एफ ई और यहाँ पे मैं ले लिया सी एन सिक्स, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या आइडेंटिफाई करना है, देखिए मैंने क्या बोला था, पहले कैटायन फिर एनायन। तो पहले इसमें कैटायन कौन है और एनायन कौन है, तो ये कैसे पता चलेगा सर कि कौन सा कैटायन है और कौन सा एनायन है। तो जब आप इसको ब्रेक करेंगे ना तो आप देखिए ये पॉजिटिव में ब्रेक होगा फोर और plus F E C N six में ब्रेक होगा, है कि नहीं। तो इसके ऊपर नेगेटिव फोर चार्ज आ रहा है, ये पॉजिटिवली चार्ज हो गया, ये नेगेटिवली चार्ज हो गया। आप देखकर पता लगा लेंगे, अगर ये मेटल है ना तो वो कैटायन होगा, अगर इधर मान लीजिए नॉन मेटल होता तो वो कॉम्प्लेक्स फिर कैटायनिक हो जाता है ना। तो इस तरीके से आपको पता लगाना है। तो पहला कंसेप्ट तो क्लियर हो गया कि हम लोगों का नाम किसका लिखना है, पोटेशियम का लिखना है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा पोटेशियम, ठीक है। अब इसको हम लोगों को जो कॉम्प्लेक्स का एंटिटी है इसको एक वर्ड में लिखना है, यही तो हम लोग लिखे थे। देखिए इन वन वर्ड लिखना है हम लोगों को। सबसे पहले किसको लिखना है, लीगेंड्स को लिखना है। तो इसमें लीगेंड्स कौन है, तो आप प्रीवियस वीडियो में जान गए हैं, हम लोग लीगेंड्स का पूरा क्लासिफिकेशन कर लिए थे, साइनाइड है। अब जब भी हम लीगेंड्स की नेमिंग करेंगे ना यहाँ पर, तो हम लोग यहाँ पर ध्यान रखिए, यहाँ पर हम लोग इसमें सफिक्स लगाएंगे, सफिक्स ओ लगाते हैं या आइडो लगा देते हैं। जैसे साइनाइड है ना, तो हम लोग क्या कर देते हैं, साइनाइडो कर देंगे या फिर साइनो कर देंगे। और कितनी बार है भाई, छह बार है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा हेक्सा साइनो, छह को लिखते हैं हम लोग हेक्सा। और फिर आयरन है, देखिए आयरन है, फेरस पॉजिटिव टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो फेरस हम लोग लिख देंगे। और यहाँ पर ये एनायनिक है, तो एनायनिक में मैं बोला है सफिक्स लगाना है हम लोगों को एट, तो इस वजह से हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, फेरेट, फेरेट, ठीक है। अब देखिए ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है हम लोगों को, तो ऑक्सीडेशन नंबर आप जनरल इक्वेशन मेथड से लगा सकते हैं। पोटेशियम का पॉजिटिव वन होता है, फोर पोटेशियम है, प्लस आयरन का हम लोगों को निकालना ही है तो एक्स कर लिए, साइनाइड के ऊपर वन नेगेटिव चार्ज कैरी करता है, सिक्स है, equals to zero, X equals to क्या आ गया, तो प्लस टू नहीं आ गया, हाँ, तो यहाँ पे मैं मेंशन कर दूंगा सेकेंड।
ये हो गया हम लोगों का नेमिंग। अगर आपको नहीं समझ में आया एक बार दोबारा इसको बैक करके देखिए। सबसे पहले कैटायन, कैटायन लिखने के बाद हम लोग कोऑर्डिनेशन एंटिटी में गए। सबसे पहले लिगेंड्स, जितने लिगेंड्स है उसके लिए सिक्स, तो सिक्स के लिए हेक्सा प्रीफिक्स लगाए। फिर साइनाइड है तो साइनाइडो हो गया या साइनो हो गया, फिर फेरस है तो फेरेट हो गया, एट इस वजह से लगाए क्योंकि एनायनिक कोऑर्डिनेशन एंटिटी। क्लियर है। अब मान लीजिए अगर हम लोगों के पास ऐसा कुछ होता कि कैटायनिक होता, ये पहला एग्जाम्पल तो हम लोगों को समझ में आ गया। दूसरा एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं, यहां पर मान लीजिए हमारे पास कॉम्प्लेक्स एंटिटी ही पॉजिटिव होता तो हम लोग कैसे करते। मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख देता हूं एफ ई और यहाँ पे मैं लिख दिया एन एच थ्री और ये हो गया हम लोगों का सिक्स और मैं यहाँ पे लिख दिया सी एल टू। अब सबसे पहले बच्चे क्या करोगे, पहले पता करो कि इसमें कैटायन कौन है। तो ये काउंटर आयन आपको पता है नेगेटिव है, तो ऑब्वियसली इस बार कोऑर्डिनेशन एंटिटी जो है वो पॉजिटिवली चार्ज है, यानी कि पहले हम लोग कोऑर्डिनेशन एंटिटी को इस बार लिखने वाले हैं। ठीक, बाकी रूल सब सेम रहेगा। कोऑर्डिनेशन एंटिटी को कैसे लिखेंगे, तो हम लोग लिखेंगे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सबसे पहले लिगेंड्स को, लिगेंड्स एक ही है यहाँ पर अमोनिया, लेकिन अमोनिया को हम लोग कैसे लिखते हैं उसके लिए आप ना थोड़ा सा अपना बुक भी खोल लिया करिए, क्योंकि ये तो हम लोग बहुत स्पीडली चल रहे हैं। तो अमोनिया को हम लोग लिखते हैं एमीन के फॉर्म में, छह बार है तो हम लोग क्या लिख देंगे हेक्सा, और एमीन है तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा, स्पेलिंग देखिए A double M I N E है, ठीक है, हेक्सा एमीन। ये डैश मैंने लगा दिया क्योंकि दो अल्फा वॉवेल्स एक साथ नहीं लिखते हैं हम लोग, या तो एक ए मत लिखिए या फिर ऐसे डैश लगा दीजिए, वन वर्ड में ही है। और फिर ये आयरन लिखेंगे इस बार हम लोग, क्योंकि ये कैटायन है तो आयरन ही लिखा जाएगा, नॉर्मल जो नेम होता है। अब इसमें कितना चार्ज है, तो देखिए दो क्लोराइड है ना, और सब मिला जुला के न्यूट्रल हुआ है, यानी कि आयरन के ऊपर यहां पर भी सेकंड होगा। और फिर मैं क्या लिख दूंगा, क्लोराइड, डाई क्लोराइड नहीं लिखेंगे, ठीक है। या फिर यहां पे मैंने टेट्रा पोटेशियम नहीं लिखा, काउंटर आयन के लिए नंबर मत मेंशन करिए, क्लियर है। तो ऐसे हम लोग लिखेंगे। ऐसे ही मान लीजिए मैं तीसरा एग्जाम्पल ले लेता हूं, इस बार न्यूट्रल ले लेते हैं हम लोग। तो मैं यहाँ पे ले लिया एफ ई और यहाँ पे मैं ले लिया सी एल टू और यहाँ पे मैं और कर देता हूँ आपका एन एच थ्री और ये हम लोगों का हो गया फोर। अब इसमें कोई चार्ज बताओ, कोई चार्ज नहीं है, इस पे जीरो चार्ज है, क्योंकि दो जो आयरन पे दो पॉजिटिव चार्ज है वो तो दो क्लोरीन खुद ही न्यूट्रलाइज कर दे रहा है। चलो अब इसमें कुछ नया भी देखने को हम लोगों को मिल रहा है, यानी कि पूरा नेमिंग वन वर्ड में ही होगा इसका। क्लोरीन है तो हम लोग क्या लिखने वाले हैं, क्लोरो लिखने वाले हैं यहाँ पर। एमीन को हम लोग A double M I N E लिखने वाले हैं। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में हम लोगों को पहले किसको लिखना होगा, एमीन को। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा टेट्रा, चार बार है तो टेट्रा, और फिर क्या लिख दूंगा मैं, एमीन। और ध्यान रहे टेट्रा के हिसाब से नहीं अल्फाबेट देखना है आपको, इसके नेम के हिसाब से अल्फाबेट देखना है, क्लोरो या एमीन के हिसाब से। अब यहां पर दो बार क्लोरीन है तो मैं क्या लिख दूंगा, डाई क्लोरो।
और मैं इसको क्या लिख दूंगा, आयरन, और फिर मैं क्या लिख दूंगा, जीरो। बस हो गया नेमिंग, क्लियर है। ऐसे ही मान लीजिए अगर मैं कुछ और भी एग्जांपल ले लूं, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ के थ्री और यहाँ पे मैं कर लिया एफ ई और यहाँ पे मैं कर लिया सी टू ओ फोर और इसको मैं कर लेता हूँ थ्री। अब इसकी नेमिंग हम लोगों को करनी है, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, देखिए ये हम लोगों का सबसे पहले तो हम लोग लिख देंगे पोटेशियम और उसके बाद कटायन यही है तो पहले पोटेशियम लिख दीजिए। अब ये क्या है हम लोगों का भाई, तो इसको ये ऑक्सलेट आयन है, ऑक्सलेट आयन। अब ऑक्सलेट आयन है तो इसको हम लोग क्या लिख देंगे, ऑक्सलेटो। कितनी बार है, तीन बार, तो मैं लिख दूंगा ट्राई ऑक्सलेटो, ठीक है, ट्राई ऑक्सलेटो हो गया। अब ये क्या है, आयरन है, लेकिन यहां पर निगेटिवली चार्ज कॉम्प्लेक्स है, मैं लिखूंगा फेरेट, फेरेट। अब देखो यहां पर आयरन, अब आपको पता है सी टू ओ फोर जो होता है, अगर आप ऑक्जेलिक एसिड का फॉर्मूला जानते हैं तो दो नेगेटिव चार्ज कैरी करता है, ये सी है डबल बॉन्ड ओ और ओ नेगेटिव। अब दो नेगेटिव चार्ज कैरी करता है, यानी कि आयरन के ऊपर कितना ऑक्सीडेशन स्टेट होगा, तीन तो इससे न्यूट्रलाइज हो गया, तीन होगा, यानी कि मैं यहाँ पे मेंशन कर दूंगा थर्ड, हो गया हम लोगों का नेमिंग, है ना। तो इस तरीके से हम लोगों को आईयूपीएसी नेमिंग करनी पड़ती है। अब सवाल आता है, एक और क्वेश्चन आता है भाई, write the formula from IUPAC name, write the formula from IUPAC name. तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं हम लोगों के पास, कैसे हम लोग फॉर्मूला बनाएंगे। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, कुछ क्वेश्चन हम लोग उठा लें जिसका नेमिंग हम लोग अगर देख लें, कुछ नेमिंग अगर हमारे पास हो, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख दिया पोटेशियम, पोटेशियम, और मैं यहाँ पे लिख दिया हेक्सा क्लोरो क्लोरो फेरेट, और मैं यहाँ पे मेंशन कर दिया थर्ड। अब चलो इसका हम लोगों को फॉर्मूला बताना है। तो सबसे पहले ना इसमें हम लोग क्या ऑब्जर्व करेंगे, आपको ऑब्जर्व करना है कि इन दोनों में से कैटायन और एनायन कौन है। बड़ा सिंपल है, जो पहले लिखा गया वही कैटायन है, तो जो पहले लिखा गया वही कैटायन है, यानी कि के तो पहले ही यह लिखा जाएगा, यानी कि कोऑर्डिनेशन एंटिटी हम लोगों का बाद में लिखा जाएगा। अब इसका नंबर हम लोग मेंशन नहीं कर रहे हैं कि के थ्री है या के फोर है या के टू है, इसको हम लोग बाद में करेंगे। अब आइए, अब स्क्वायर ब्रैकेट हम लोग लगाएंगे। स्क्वायर ब्रैकेट में जो सबसे पीछे है ना, यानी कि जो सेंट्रल मेटल एटम है उसको पहले लिख देना है। मैं यहां पे लिख दूंगा एफ ई, और जितना क्लोरीन है, कितना Cl है भाई, तो Cl बोल रहा है हम लोगों से 6 टाइम। अब जरा सोचिए इस आयरन के ऊपर कितना चार्ज दिया है, 3, यानी कि अगर 6 क्लोरीन है तो एक क्लोरीन के ऊपर एक नेगेटिव चार्ज है, यानी कि थर्ड तो क्लोरीन जो है 3 क्लोरीन तो वो 3 आयरन से न्यूट्रलाइज हो गया होगा, यानी कि यहां पे आ गया होगा के थ्री। ये हो गया हम लोगों का फॉर्मूला, क्लियर है। ऐसे ही मान लीजिए मैं दूसरा लिख लेता हूं, यहां पर मैं दूसरा कुछ हम लोग देखें और उसको हम लोग पहले लिखें। जैसे मान लीजिए मैं लिख दिया हेक्सा एमीन कोबाल्ट थर्ड क्लोराइड, ठीक है, हेक्सा एमीन कोबाल्ट थर्ड क्लोराइड। अब इसका हम लोगों को करना है, कैसे करेंगे भाई, तो बड़ा सिंपल है, देख लो पहले किसको क्लोराइड बाद में लिखा गया है, यानी कि कोऑर्डिनेशन एंटिटी हम लोगों का क्या है, पहले है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा सबसे पहले कोबाल्ट को पहले लिख दूंगा, तो मैं यहाँ पे कर दूंगा CO। फिर हेक्साएमीन है तो मैं यहाँ पे कर दूंगा NH3, और ये कितना हो जाएगा भाई 6। और फिर अब देखो ये तो न्यूट्रल है ना, और तो फिर ये 3 चार्ज कहाँ से आया होगा, तो ये क्लोराइड बैलेंस किया होगा, तो मैं यहाँ पे कर दूंगा Cl3, है ना। तो इस तरीके से हम लोग कर लेंगे। अगर मान लीजिए मैं दूसरा लिख देता हूं, थोड़ा सा टफ वाला ले लेते हैं आपके लिए, देखते हैं आप क्या समझते हैं। तो पोटेशियम एमीन जो लिखा गया है उसको मैं लिख देता हूं पहले तो पोटेशियम है ना, और फिर एमीन, और फिर कह रहा है ट्राइक्लोरो, ट्राइक्लोरो, ठीक है, फिर बोल रहा है प्लेटिनेट, प्लेटिनेट, और क्या बोल दिया भाई, तो प्लेटिनेट के साथ हम लोगों को बोल दिया है सेकेंड। तो सबसे पहले पोटेशियम को लिखेंगे क्योंकि ये कैटायनिक है, तो मैं यहाँ पे लिख दिया के, और एमीन बोल दिया, और ट्राइक्लोरो बोल दिया, प्लैटिनम बोल दिया, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा प्लैटिनम, और ट्राइक्लोरो यानी कि अब एमीन को हम लोग पहले लिख देंगे, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा NH3, और फिर मैं कितना ट्राइक्लोरो है तो मैं Cl3 लिख दूंगा। और देख लो ये 3 नेगेटिव चार्ज है, प्लैटिनम के ऊपर 2 चार्ज बोल रहा है, यानी कि के एक ही रहेगा। यही हो गया हम लोगों का फॉर्मूला। तो IUPAC नेम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक में ना हम लोग कुछ और नहीं, बस आपके लिए IUPAC नेम आज इतना सीखिए, फिर अगले वीडियो में हम लोग हाजिर होंगे VBT के कंसेप्ट के साथ जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, थैंक यू।